जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ जानकारियां दूंगा, जैसे कि आप थंबनेल में देख रहे हैं। हालांकि दोस्तों इसके अलावा कुछ और भी जानकारी है, वो भी मैं आपको आगे दूंगा जब आप पूरा वीडियो देखेंगे। बड़ी खबर, डीए चौवन परसेंट, कैबिनेट मीटिंग खत्म। दोस्तों आज कैबिनेट मीटिंग तो हुई, लेकिन क्या आपका डीएडीआर अप्रूव हुआ? क्या आपका डीएडीआर 53% अप्रूव हुआ या फिर चौवन परसेंट अप्रूव हुआ? दोस्तों चौवन परसेंट की मैं बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि सोशल मीडिया पे तमाम अखबारों में यह बताया जा रहा है कि जुलाई से बढ़ने वाला आपका डीएडीआर चौवन परसेंट होगा। अब दोस्तों यह पता नहीं कि वो किन आंकड़ों को लेकर बता रहे हैं कि आपका चौवन परसेंट होगा जुलाई से। हालांकि दोस्तों मेरे आंकड़ों के अनुसार, एआईसीपीआईएन के आंकड़ों के अनुसार जुलाई से बढ़ने वाला आपका डीएडीआर तिरपन परसेंट होगा। जी हां दोस्तों, इसकी पुष्टि, इसका कंफर्मेशन मैंने आपको बहुत पहले ही कर दिया था वीडियो में। हालांकि दोस्तों इसी पे कुछ और भी जानकारी आई है आज की मीटिंग को लेकर, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। कुछ और जानकारियां हैं दोस्तों BONUS को लेकर, एक और लेटर आया वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। कुछ जानकारियां नोशनल इंक्रीमेंट को लेकर है। अभी फिलहाल ताजा स्थिति क्या चल रही है भारत सरकार की नोशनल इंक्रीमेंट पे, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो दोस्तों बस यही जानकारी है जो मैं आपको समझाने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखेगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि सही जानकारियां, ऑथेंटिक जानकारियां आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूंगा डीएडीआर की। जैसा आपको पता है आज कैबिनेट की मीटिंग थी दोस्तों, इसकी एक प्रेस ब्रीफिंग हुई थी दो बजे के आसपास। जी हां दोस्तों, मीटिंग में जो भी चीजें घोषित हुई उसकी एक प्रेस ब्रीफिंग आयोजित की गई। जी हां दोस्तों, दोस्तों सोशल मीडिया पे आपको बताया जा रहा था कि जुलाई से बढ़ने वाला आपका डीएडीआर चौवन परसेंट होगा, यानी अभी पचास चल रहा है, चार परसेंट बढ़ेगा, ऐसा सोशल मीडिया पे बताया जा रहा है अभी भी। हालांकि दोस्तों वो किस बेस पर बता रहे हैं उसका मुझे पता नहीं, लेकिन दोस्तों मेरे अनुसार जुलाई से बढ़ने वाला आपका डीएडीआर 53% होगा, तिरपन परसेंट, और भारत सरकार भी यही घोषित करेगी। तो दोस्तों सोशल मीडिया पे जो भी बताया जा रहा है चौवन परसेंट के बारे में, वो सब गलत जानकारी है। जी हां दोस्तों, इसके बारे में मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया है। अब दोस्तों मैं बात करूंगा, क्या आज आपका डीएडीआर अप्रूव हुआ, तिरपन परसेंट घोषित हुआ जुलाई से बढ़ने वाला, जैसे कि मैंने थंबनेल में लिखा हुआ है। दोस्तों आज मीटिंग तो हुई, कैबिनेट की मीटिंग हुई, लेकिन कुछ और चीजें घोषित हुई। जी हां दोस्तों, आपका डीएडीआर अप्रूव नहीं हुआ अभी तक।
दोस्तों, इसकी घोषणा सितंबर के लास्ट वीक तक या फिर अक्टूबर के पहले हफ्ते में हो जानी चाहिए थी। अब काफी टाइम बीत गया है। जी हां दोस्तों, लेकिन अभी तक भारत सरकार ने आपका डीएडीआर घोषित नहीं करा जुलाई से बढ़ने वाला। दोस्तों, आज मीटिंग हुई, लेकिन cabinet ने तीन फैसलों को मंजूरी दी। जी हां दोस्तों, तीन फैसले लिए। सबसे पहला फैसला लिया न्यूट्रिशन सिक्योरिटी पे। जी हां दोस्तों, किस तरीके से प्रोडक्टिविटी को सही करना है। जैसे दोस्तों प्रोडक्टिविटी में राइस है, चावल है। जी हां दोस्तों, उसको कैसे फोर्टिफाइड करना है, उसको दोस्तों यहां पे घोषित किया गया। यानी अन्न वितरण की सभी योजनाओं में फोर्टिफाइड चावल दिया जाएगा। जी हां दोस्तों, कुछ राइस से संबंधित कुछ चीजें घोषणा हुई है। फिर दोस्तों दूसरी घोषणा हुई है विकास भी और विरासत भी, यानी नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स का निर्माण लोथल में किया जाएगा। जी हां दोस्तों, यानी मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स है दोस्तों जो बनाया जाएगा लोथल में, तो इसके बारे में दोस्तों यह घोषणा हुई है। फिर दोस्तों सीमाओं पर इंफ्रास्ट्रक्चर, जी हां दोस्तों, जिसके तहत राजस्थान और पंजाब के सीमावर्ती क्षेत्रों में 2280 किलोमीटर लंबा रोड नेटवर्क तैयार किया जाएगा। तो दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, या फिर विकास विरासत हो गया, या फिर न्यूट्रिशन सिक्योरिटी हो गई, इस पे ही दोस्तों सारी चीजें घोषणा हुई है। इस पे डीएडीआर की अभी तक कोई घोषणा नहीं हुई है। तो दोस्तों कुछ दिन में आपका डीएडीआर डिक्लेयर होगा, कुछ दिन में। भारत सरकार यहां पे थोड़ा सा टाइम और ले रही है डीएडीआर की घोषणा में। अभी दोस्तों मैं वीडियो बना रहा हूं, पौने सात हो चुके हैं, अभी तक डीएडीआर पे कोई इंफॉर्मेशन नहीं आई है घोषणा की। हालांकि दोस्तों ये मीटिंग बहुत पहले ही हो गई थी, सिर्फ प्रेस ब्रीफिंग इसकी हुई दो बजे के आसपास, दो और तीन बजे के आसपास, तभी दोस्तों इसमें ये चीजें घोषित हुई हैं। डीएडीआर पे अभी कोई घोषणा नहीं हुई है, ये अभी तक की लेटेस्ट खबर है। फिर दोस्तों एक और मैं आपको जानकारी दूंगा, और ये है भारतीय रेलवे ने सेवानिवृत्त कर्मचारियों के लिए सांकेतिक वेतन वृद्धि नीति को स्पष्ट किया है। जी हां दोस्तों, भारतीय रेलवे ने बताया है कि भारत सरकार एक्चुअली अब कर क्या रही है नोशनल इंक्रीमेंट के मामले में। जी हां दोस्तों, कुछ मैं आपको चीजें समझाऊंगा, काफी ये महत्वपूर्ण जानकारी है जो पेंशनर्स नोशनल इंक्रीमेंट लेने का इंतजार कर रहे हैं, भारत सरकार के ऑर्डर का वेट कर रहे हैं। जैसा आपको बताया डीओपीटी ने अभी तक इस पे कोई ऑर्डर नहीं निकाले हैं। तो दोस्तों उसी पे ये लेटेस्ट जानकारी है नोशनल इंक्रीमेंट पे, वो मैं आपको समझाने जा रहा हूं। दोस्तों जैसा आपको पता है पहले सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर आया था, और ये आया था दोस्तों 11 अप्रैल 2023 का। हालांकि दोस्तों ये ऑर्डर सब पेंशनर्स पे एप्लीकेबल नहीं था। इस ऑर्डर के अंतर्गत इसका जो लाभ मिलना था वो मिलना था 1 मई 2023 से, यानी 1 मई 2023 से जो पेंशनर रिटायर आएंगे आगे के लिए उनको नोशनल इंक्रीमेंट दिया जाएगा इस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अंतर्गत। लेकिन दोस्तों इसमें कुछ और भी चीजें लिखी हुई हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा दोस्तों कुछ पेंशनर्स यहाँ पे कोर्ट केस कर रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, तो उनको बेनिफिट मिल जाएगा नोशनल इंक्रीमेंट का, जो कोर्ट केस कर रहे हैं, चाहे वो 2006 से पहले आए हैं पेंशनर, अगर वो एएफटी में कोर्ट केस कर रहे हैं या फिर कहीं और कर रहे हैं, तो उनको नोशनल इंक्रीमेंट का बेनिफिट मिल जाएगा। जिस तरीके से जो 2006 के बाद आए हैं वो पेंशनर्स भी नोशनल इंक्रीमेंट लेने के लिए कोर्ट केस कर रहे हैं, तो उनको भी नोशनल इंक्रीमेंट का बेनिफिट मिल जाएगा। तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है 11 अप्रैल 2023 का, वो सभी पेंशनर के लिए एप्लीकेबल नहीं है। तो दोस्तों ये जो ऑर्डर है ये इफेक्टिव है 1 मई 2023 से, यानी जो उसके बाद pension आएंगे अगर उनको नोशनल इंक्रीमेंट नहीं मिला तो वो दिया जाएगा। हालांकि दोस्तों ये सिर्फ एप्लीकेबिलिटी उन्हीं पेंशनर के लिए था जिन्होंने कोर्ट केस किया था। तो दोस्तों इसके बेस पर जो दूसरे पेंशनर्स हैं जो कोर्ट केस कर रहे हैं उनको बेनिफिट मिल जाएगा नोशनल इंक्रीमेंट का, अगर उनका कोई केस चल भी रहा है और अभी तक सेटलमेंट नहीं हुआ, या फिर कुछ पेंशनर्स सोच रहे हैं नोशनल इंक्रीमेंट का केस डालने के लिए, उनका सक्सेसफुली पास हो जाएगा नोशनल इंक्रीमेंट पे केस। जी हाँ दोस्तों, और उनको बेनिफिट मिलने लगेगा। फिर दोस्तों इसका एक्सक्लूजन क्या है? अप्रैल के निर्णय के निर्देश उन मामलों पर लागू नहीं होंगे जिनमें अभी भी अपील चल रही है या फिर जहां अंतिम निर्णय लंबित है। जैसा मैंने आपको बता दिया, जो ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था ये सभी पेंशनर के लिए लागू नहीं है। हालांकि जो अभी केस चल रहे हैं या फिर जो जीते जा चुके हैं उन पे ये ऑर्डर एप्लीकेबल नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे दोस्तों हमारे डिपार्टमेंट का भी एक केस था जो 2013 में pension आ गए थे, उनको नोशनल इंक्रीमेंट नहीं मिला था जुलाई का। तो दोस्तों हमने उनका केस रिवाइज करा और दोस्तों पूरा एरियर दिया जब से वो रिटायर हुए थे। तो दोस्तों ये ऑर्डर हर एक पेंशनर पे एप्लीकेबल नहीं है। अगर आप सोच रहे हैं नोशनल इंक्रीमेंट लेने के लिए तो आपको मिल जाएगा। अब दोस्तों अभी भारत सरकार की स्थिति क्या है ये मैं आपको समझा देता हूं नोशनल इंक्रीमेंट पे। नोडल मंत्रालय वर्तमान में कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग यानी डीओपीटी, विधि मंत्रालय और वित्त मंत्रालय के परामर्श से इन निर्देशों की समीक्षा कर रहा है। दोस्तों अभी जो मंत्रालय है, जो डीओपीटी विभाग है, वो अभी इस मामले में डिस्कस कर रहा है दूसरे मंत्रालय से। अभी स्थिति स्पष्ट नहीं हुई है, इस वजह से यह मामला रुका हुआ है। ये ऑर्डर निकालना है अभी डीओपीटी को, department of personnel and training को, वो ऑर्डर निकालेगी नोशनल इंक्रीमेंट पे, तब सब पेंशनर्स को इसका बेनिफिट मिल पाएगा। हालांकि अभी ये मामला रुका हुआ है डीओपीटी के पास, अभी सिर्फ डिस्कशन चल रहा है इस पे, अभी सिर्फ बातचीत चल रही है, अभी इस पे कोई ऑर्डर निकाला नहीं है, तो इसके लिए आपको थोड़ा अभी वेट करना पड़ेगा। नोडल मंत्रालय द्वारा नीतिगत स्पष्टीकरण जारी किए जाने के बाद रेल मंत्रालय इन दिशा निर्देशों को अपनाएगा। जैसे ही डीओपीटी फाइनल ऑर्डर निकाल देगा, फिर दोस्तों हर एक पेंशनर को नोशनल इंक्रीमेंट मिल पाएगा। अगर वो जून में रिटायर हुए तो उनको जुलाई का इंक्रीमेंट, अगर वो दिसंबर में रिटायर हुए तो उनको जनवरी का इंक्रीमेंट। तो दोस्तों अभी आपको थोड़ा यहाँ पे वेट करना होगा। दोस्तों जो पेंशनर कोर्ट केस कर रहे हैं नोशनल इंक्रीमेंट पे, उनको फायदा मिल जाएगा, ये बात हंड्रेड परसेंट कंफर्म है। हालांकि जो मामले अभी रुके हुए हैं दूसरे पेंशनर के जिन्होंने कोर्ट केस नहीं करा है और वो सोच रहे हैं नोशनल इंक्रीमेंट लेने के लिए। अगर वो कोर्ट केस नहीं कर रहे हैं तो दोस्तों आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा डीओपीटी के ऑर्डर का। दोस्तों भारतीय रेलवे ने यहाँ पे स्पष्ट कर दिया है कि ये अभी मामला डीओपीटी के अधीन है, अभी उस पर सोच विचारा जा रहा है। दोस्तों इसमें एक और चीज लिखी हुई है, रेल मंत्रालय और क्षेत्रीय रेलवे घटनाक्रम पर बारीकी से नजर रखेंगे। जी हाँ दोस्तों, जो भी रेल मंत्रालय है या फिर जो क्षेत्रीय रेलवे है वो दोस्तों इस मामले पर पैनी नजर बनाए रखेंगे कि भारत सरकार ऑर्डर निकाल रही है या फिर नहीं निकाल रही है। और दोस्तों इनका कहना है लंबित मामलों या फिर अपीलों वाले कर्मचारियों को आधिकारिक चैनलों के माध्यम से अपडेट रहने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है, क्योंकि आगे आने वाले महीनों में अंतिम निर्णय की उम्मीद है। ऐसा दोस्तों रेलवे ने बताया कि आगे चलकर भारत सरकार इस पे ऑर्डर निकालेगी नोशनल इंक्रीमेंट पे, फिर सभी पेंशनर्स को नोशनल इंक्रीमेंट मिल पाएगा। इसी का दोस्तों हम वेट कर रहे हैं। तो दोस्तों एक लेटेस्ट जानकारी थी नोशनल इंक्रीमेंट पे जो मैंने आपको बताई। फिर दोस्तों एक और जानकारी है और ये है BONUS को लेके। जैसा आपको पता है रेलवे ने पहले इस पे BONUS जारी किया था, अब दोस्तों BONUS जारी करा है एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन ने, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने एक ऑर्डर निकाला है। और दोस्तों ये निकाला है ग्रुप सी और ग्रुप बी के नॉन गैजेटेड एम्प्लॉय के लिए। जी हाँ दोस्तों, अब इन्होंने BONUS की घोषणा करी है कर्मचारियों के लिए। किसने करी है? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन। जी हाँ दोस्तों, ईपीएफओ ने। ये लेटर है दोस्तों 8 अक्टूबर 2024 का। और दोस्तों इसमें जो ऑर्डर दिया है वो दिया है 13,816 रुपए का BONUS, प्रोडक्टिविटी लिंक BONUS, जो कर्मचारियों को मिल पाएगा ग्रुप सी और ग्रुप बी के। और दोस्तों इसमें एक लास्ट लाइन लिखी हुई है, the amount of advance may be paid before 11 अक्टूबर 2024, यानी 11 अक्टूबर से पहले कर्मचारियों को BONUS दे दिया जाए, उनके खाते में डाल दिया जाए, ऐसा दोस्तों इसमें लिखा हुआ है। और दोस्तों साथ ही साथ इसमें एक अंडरटेकिंग का फॉर्म भी है, जो दोस्तों कर्मचारी जो BONUS लेना चाहते हैं उससे पहले दोस्तों ये फॉर्म भरेंगे। इसमें लिखा हुआ है कि अगर गलती से एक्सेस पेमेंट चला जाता है कर्मचारी के पास तो दोस्तों वो लौटाना पड़ेगा कर्मचारी को, अगर गलती से BONUS के रूप में कुछ अधिक अमाउंट उनके खाते में आ जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले कर्मचारी ये अंडरटेकिंग भरेंगे, साइन करेंगे, उसके बाद ही इनको BONUS मिल सकेगा। तो दोस्तों इससे पहले रेलवे को BONUS मिला, रेलवे के कर्मचारी को, और अब ईपीएफओ के कर्मचारियों को BONUS मिलेगा। तो दोस्तों ये लेटर सर्कुलेट कर दिया गया है और जो भी इसका पेमेंट होगा इसकी जानकारी ईपीएफओ को भी देनी पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों बस यही कुछ जानकारी थी जो मैंने आपको समझाई है। एक बार फिर मैं आपको बता रहा हूं, जुलाई से बढ़ने वाला आपका डीएडीआर तिरपन परसेंट होगा। भारत सरकार 53% घोषित करेगी डीएडीआर जुलाई से बढ़ने वाला। चौवन परसेंट की दोस्तों जो भी खबरें आ रही हैं वो सब फेक खबर है। आज भी दोस्तों मेरे पास कुछ खबर आई है डीएडीआर पे ही है, जिसमें बताया जा रहा है कि चौवन परसेंट होगा, चौवन परसेंट। अब दोस्तों कौन मूर्ख है जो बता रहा है कि जुलाई से बढ़ने वाला चौवन परसेंट होगा? परसों मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको कैलकुलेशन करके समझाई थी कि जुलाई से बढ़ने वाला जो आपका डीएडीआर है वो तिरपन परसेंट बढ़ रहा है एआईसीपीएन के आंकड़ों के बेस पर। जी हाँ दोस्तों, तो आपका तिरपन परसेंट ही अनाउंस होगा, चौवन परसेंट नहीं होगा। तो जितनी भी ये खबर आ रही है ये सब फेक है। दोस्तों जो दूसरे चैनल वाले हैं वो कभी भी आपको पक्की न्यूज नहीं देते हैं, वो अपने चैनल पे ही गुमराह करते रहते हैं आपको। कभी बोलते हैं तिरपन परसेंट, कभी बोलते हैं चौवन परसेंट, कभी बोलते हैं पचपन परसेंट। हालांकि दोस्तों आप मेरे सारे वीडियो उठा के देख लीजिए, जब से मैं डीएडीआर पे बना रहा हूं, मैंने आपको शुरू से यही बताया कि जुलाई से बढ़ने वाला आपको डीएडीआर 53% होगा, यही मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन दूसरे चैनल का दोस्तों मुझे पता नहीं वो झूठ क्यों बोलते हैं, I don't know. तो दोस्तों रियल न्यूज और ऑथेंटिक जानकारियां अगर आप लेना चाहते हैं तो इस चैनल से आप जुड़े रहिए, क्योंकि सारी जानकारी आपको रियल दी जाती है, ऑथेंटिक दी जाती है। तो दोस्तों बस यही जानकारी थी जो मैंने आपको समझाई है। कुछ और आपको पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो में यह खत्म करता हूं। Thank you so much.